हलो फ्रेंड्स सब्सक्राइब करें टार्गेट विद कम्पटीशन एक्जाम चैनल को रेगुलर उपडेट्स पाने के लिए बेल आइकोन को क्लिक करें चली शुरू करते हैं हलो फ्रेंड्स कल से रिजल्ट ही रिजल्ट आ रही हैं और आज एक और रिजल्ट आ चुका है जिनमें की SSC-CHSL का रिजल्ट आया है अभी अभी आया है और कल से RRB, UPSC और अब SSC-CHSL टार्गेट विद कम्पटीशन एक्जाम चैनल पर आपका हार्दिक स्वागत है हमारी चैनल को एजिक से दिक सब्सक्राइब करें परिक्षा हुई थी 30,57,993 कैंडिडेट्स ने भाग लिया था केटेगरी वाइज SSC ने कट आफ निकाल दिया है जो की डिस्क्रिप्टिव पेपर में शामिल होंगे वो लोग जोनों ने की ये परिक्षा उतिर्ण की है जो SSC ने कट आफ निकाला है वो इस तरह से है अन्रिजर्व कैटेटरी 127.50 14,517 स्टुडेंट्स लिये गए है VH का जो कट आफ है वो 96 है 436 लोगों को लिया गया है SS का जो कट आफ है 65, 509 लोगों को लिया गया है OS का कट आफ है 97.50 1123 लोगों को लिया गया है X सर्विसमेन का 64.50 राय कट आफ 4415 लोगों को लिया गया है OVC इसका जो कट आफ राय वो 120 अंक रहा है 20,813 स्टुडेंट्स लिये गए है ST का 99 कट आफ राय है 3,509 कैंडिडेट्स लिये गए है ST का जो कट आफ राय वो है 108 7,889 कैंडिडेट्स लिये गए है कुल 53,201 कैंडिडेट्स लिये गए है descriptive पेपर के लिए तो इस तरह से SSC ने जो की descriptive पेपर जो होगा वो ही SSC की जो vacancies हैं उनको वो ही शामिल होंगे जो उन्होंने इस cut-off को clear किया है इसके लाबा descriptive test का जो program है वो regional office की website पर shortly डाल दिये जाएगा और कोई भी अन्य जानकारी आपको लेनी हो तो ssc.nic.in पर ले सकते हैं जो लोग qualified हैं और non qualified हैं वो लोग SSC की site पर जाकर अपना result और अपने marks देख सकते हैं चलिए जिन लोगों ने ये परिक्षा पास करी है उनको बहुत बहुत बढ़ाई और आने वाले exam की बहुत अच्छे से तैयारी करें अगले वीडियो के साथ हम एक बार फिर उपस्चित होंगे Thank you very much तैयारी क्वेशी के साथ हैं